Hello guys, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में बात करेंगे CRPF HCM के रिजल्ट के बारे में। जैसा कि आपको पता है इसका आंसर की आउट हो गया है, जिसमें अपने आपने मार्क्स देख लिया होगा, लेकिन इसका रिजल्ट काफ़ी दिन हो गया अभी तक आया नहीं है। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे इसका रिजल्ट कब आएगा और इसमें जो मिनिमम कट ऑफ है टाइपिंग के लिए आपको पता है अब इसका रिजल्ट आएगा और उसके जस्ट बाद आपकी Typing test स्टार्ट हो जाएगा। तो Typing test कब होगा इसके बारे में देखेंगे और इसके लिए आपकी कट ऑफ कितनी जाएगी, CRPF HCM की एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जाएगी, जनरल OBC EWS SC ST सभी के लिए देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो कोई भी नए हैं चैनल पे Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, एग्जाम से रिलेटेड सभी अपडेट आपको मिलने लगेगी। सो गाइस, ये वीडियो मैं बिल्कुल शॉर्ट में बनाऊंगा ताकि आपका टाइम भी वेस्ट ना हो और थोड़ी जानकारी भी आपको मिल सके। तो इसके इसके बाद आपका Typing test होगा, जिसमें आपको इंग्लिश या फिर हिंदी दोनों ऑप्शनल है, किसी एक में देना होगा Typing test. तो इंग्लिश के लिए 35 वर्ड पर मिनट है और हिंदी के लिए 30 वर्ड पर मिनट है। 10 मिनट का टाइपिंग होगा ये, ठीक है। ये मैंने पहले बता दिया, थोड़ा रिकैप कर देता हूँ ताकि आपको याद रहे। और इसका Typing test बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है क्योंकि आपको पेपर, आपको एक पेपर दे देंगे, उसमें से देख के आपको स्क्रीन में टाइप करना होगा। पहले का जो फॉर्मेट है यही होता है, इसलिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है, दो जगह देखना पड़ता है। एसएससी वगैरह एग्ज़ाम में क्या होता है, एक कंप्यूटर पे ही एक ऊपर विंडो रहती है और एक नीचे रहती है, तो ऊपर से देख के आपको नीचे टाइप करना होता है, इसलिए इसमें काफ़ी ईजी होता है। लेकिन पेपर में से देख के करना हार्ड होता है और ऊपर से इसमें बैक स्पेस अलाउ नहीं होता है, आप कुछ भी करेक्ट नहीं कर सकते हो। अगर एक स्पेलिंग भी गलत हुई तो उसे आप सही नहीं कर सकते हो और पूरा आपका एरर माना जाएगा। इसलिए CRPF HCM की जो टाइपिंग है सबसे डिफ़िकल्ट मानी जाती है और इसका कट ऑफ इसीलिए कम जाता है। लगभग 100 बच्चे में से 200 बच्चे में से 2-3 का ही सिलेक्शन हो पाता है। तो ये देख सकते हो कितना डिफ़िकल्ट है इसका टाइपिंग, और मैंने बता दिया क्यों इसका टाइपिंग डिफ़िकल्ट होता है। तो अभी से आप इम्प्रूव कर लेना और टाइपिंग करोगे हर जगह काम आएगा, चाहे वो सीआरपीएफ का एग्ज़ाम दो, एसएससी का एग्ज़ाम दो, ईपीएफओ का दो, सब में आपको टाइपिंग करनी पड़ेगी। तो टाइपिंग तो आपको इम्प्रूव करना ही पड़ेगा। सो, अब जब इसका रिजल्ट आएगा उसमें आपका कट ऑफ आएगा, तो कितनी कट ऑफ रहेगी जो टाइपिंग स्पीड है, ये टाइपिंग के लिए कट ऑफ कितनी रहेगी अब। सो, इसकी जो कट ऑफ है मिनिमम जाती है, मिनिमम कट ऑफ हर बार जाती है। जनरल की 40, ईडब्ल्यूएस की इसमें 35, एससी एसटी के 35 और ओबीसी की भी 35। तो ये मिनिमम कट ऑफ रहती है और इतनी ही जाती है। और इस बार भी उम्मीद यही है कि इतनी जाए, अगर इंक्रीज़ भी हुई तो थोड़ा बहुत ही इंक्रीज़ होगा, 4 से 5 नंबर का, इससे ज़्यादा ये इसे इंक्रीज़ नहीं करेंगे क्योंकि टाइपिंग में बहुत बच्चे फेल होते हैं। तो ये टाइपिंग की कट ऑफ है, तो आप इसे अच्छी तरह देख लेना। बाकी मैंने फाइनल कट ऑफ भी बताई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे देख लेना कि जब आप टाइपिंग के बाद जो फाइनल रिजल्ट आएगा, मेरिट आएगा, उसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है ये भी बताया। तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा और डिटेल में मैंने टाइपिंग का भी बताया है। सो गाइस, इससे पहले एक एसएससी जीडी का एग्ज़ाम हुआ था, उसका भी जो आंसर की है आउट हो गया, रिजल्ट भी आउट हो गया, फिजिकल होगा और सीआरपीएफ ही उसे कंडक्ट कराती है, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स यानी कि सीआरपीएफ, ठीक है, ये कंडक्ट कराती है। और जो फिजिकल एसएससी जीडी का वो सत्रह जुलाई को है, ठीक है। तो इसमें क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट फिजिकल देने जाएंगे तो उनका अरेंजमेंट करना पड़ता है, सारा सिस्टम सही करना पड़ता है। तो सीआरपीएफ उस चीज़ों में ये बिज़ी हैं जो इनका ये काम होता है। इसलिए मैंने पहले ही बताया था आपको एसएससी जीडी का जब ये पूरा फाइनल कर लेंगे फिजिकल वगैरह, उसके बाद ही आपका एचसीएम का देख सकते हैं, क्योंकि जो टीसीएस है उसका काम है बस एग्ज़ाम को कराना, ठीक है, एग्ज़ाम बस वो कंडक्ट कराती है। अब उसने एग्ज़ाम करा दिया है, अब क्या होगा, टाइपिंग वगैरह होगा, फिजिकल होगा, वो सारा जो है जो रिक्रूट रिक्रूटमेंट टेंडर होता है, जैसे सीआरपीएफ का है या फिर एसएससी का है, वही देखते हैं। तो अब सीआरपीएफ पे थोड़ा लोड ज़्यादा है क्योंकि एसएससी जीडी का अभी उन्हें फिजिकल कराना है और इसलिए अभी वो रिजल्ट नहीं दे रहे हैं। तो एसएससी जीडी का जैसे ही ये फिजिकल होता है उसके बाद आपको तुरंत अपडेट देखने को मिलेगा। और टीसीएस का आपको पता है वो एग्ज़ाम ही कराती है। अभी एसएससी सीजीएल 2023 का टीयर वन का एग्ज़ाम होने जा रहा है चौदह जुलाई से सत्ताईस जुलाई के बीच में। तो इसका काम तो बस एग्ज़ाम कराना है, तो ये चीज़ें कंफ्यूज ना होना, अब सारी चीज़ें सीआरपीएफ ही आपकी कराएगी। सो ये अपडेट है, जैसे ये एग्ज़ाम होता है, फिजिकल होता है सत सत्रह जुलाई को, उसके बाद आपको कभी भी ये रिजल्ट देखने को आपका मिल जाएगा। उसके बाद आपका टाइपिंग भी तुरंत ही हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, पंद्रह से बीस दिन का टाइम देंगे। इसलिए आप ज़ोरों शोरों से टाइपिंग करते रहना भाई, बाकी कोई भी अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा। सो आज की इस वीडियो में इतना ही, thank you guys.